Hello guys, good morning, नमस्कार, आपका स्वागत है आज की क्लास में। मैं रूप सिंह यादव आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप सभी मेरे साथ Unacademy प्लस पर पढ़ना चाहते हैं और जो मेरे विद्यार्थी mpsi और VYAPAM की तैयारी करना चाहते हैं, mpsi और VYAPAM की, तो वो सारे विद्यार्थी जो हैं मेरे साथ Unacademy प्लस पर मैं आपका एक नंबर से आर ओ ए आर ओ ये तीन एग्जाम के लिए हिंदी के 80 नंबर का एमसीक्यू सीरीज शुरू करूंगा। ये क्लास जो है सुबह आठ बज के पंद्रह मिनट पर रहा करेगी। इस क्लास में मैं आप सभी को टॉपिक वाइज जो है टेस्ट सीरीज लूंगा और ये टॉपिक वाइज रहेगी, ठीक है। आठ बज के पंद्रह मिनट पर आपकी हिंदी की क्लास रेगुलर ये क्लास में आपकी लिया करूंगा। अगर आप सभी इस क्लास के लिए मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं और इसकी आंसर की भी मैं आपको दिया करूंगा पर डे, तो आप मुझे व्हाट्सएप में मेरे जो ग्रुप है उसमें जुड़ सकते हैं। साथ ही आपको जो इसका पेपर होगा वो Unacademy टेलीग्राम पर मिलेगा। आपको Unacademy पे कैसे ज्वाइन करना है, Unacademy रूप सर टेलीग्राम पे आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं आज की क्लास को आगे बढ़ाते हैं। अगर आप सभी इकतीस तारीख को होने वाले मॉक टेस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं Unacademy पर, ये स्कॉलरशिप टेस्ट रहेगा। इसमें आपको जो है टॉप आने पर अमेजन के गिफ्ट वाउचर दिए जाएंगे। इसके साथ ही विद्यार्थियों, अगर आप मेरे साथ प्लस क्लास ज्वाइन करते हैं तो मेरा रेफरल कोड रूप लाइव डाल के ज्वाइन कर सकते हैं। मध्य प्रदेश एक समग्र अध्ययन समान हिंदी, मध्य प्रदेश समसामयिकी की ये मेरी पुस्तक है, मध्य प्रदेश कॉम्प्रेहेंसिव स्टडी, मध्य प्रदेश समसामयिकी की थ्री मार्कर प्रश्नोत्तरी। इसके अलावा रेज एंड हैंड के माध्यम से आप मेरे साथ क्वेश्चन ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही अगर आप प्लस ज्वाइन करते हैं मेरे साथ तो टॉप एडुकेटर से आप पढ़ सकते हैं। Unacademy पर आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, स्टडी मटेरियल ज्वाइन कर सक डाउनलोड कर सकते हैं। एक अक्टूबर से आपका नया बैच शुरू हुआ था, एक बैच बारह अक्टूबर से, एक नया बैच तेरह अक्टूबर से शुरू हुआ, साथ ही एक नया बैच जो है बीस अक्टूबर से शुरू हुआ, एक नया बैच जो है सत्ताईस अक्टूबर से शुरू हुआ। तीन नंबर से MPPSC प्री प्लस मेंस का एक नया बैच, एक नया बैच दो नवंबर से पटवारी का, और एक नया बैच जो है छह नवंबर से MPPSC प्री प्लस मेंस के लिए शुरू हो रहा है। ये वो सभी बैच जो आपके अक्टूबर माह में शुरू हुए और नवंबर माह में शुरू होने वाले Unacademy पर अन्य बैच। तो चलिए, अगर आप सभी टू ईयर का Subscription ज्वाइन करते हो, रेफरल कोड रूप से डालते हो, तो आप सभी को मिलेगा टेन परसेंट का ऑफ। इसके अलावा चलिए, आज का नया संभाग कौन सा है? रीवा संभाग। रीवा संभाग का हेडक्वार्टर भी जो है रीवा जिले में ही आता है। रीवा जिला जो है विंध्य प्रदेश के अंतर्गत अगर देखें तो ये सबसे बड़े जिले में काउंट किया जाता है। यहाँ की जो तहसील है, हुजूर तहसील, रायपुर तहसील, मऊगंज, हनुमाना, गुड़ तहसील। इसी गुड़ तहसील में जो है आप सभी का सात सौ पचास मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र लगाया गया था दो हज़ार बीस में। इसका उद्घाटन नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। त्योथर, ये आपका एक पुरातात्विक स्थल भी है। सिरमौर, सिरमौर जो है टोंस नदी पर स्थित है। सिरमौर में जो है आपका पूर्वा वाटरफॉल बनता है। मनगवा, सेमरिया, जवा और नई गढ़ी तहसील, ये तहसीलें जो है रीवा जिले की आती हैं। अगर हम रीवा जिले को पढ़ें तो रीवा जो है ये विंध्य प्रदेश की राजधानी था। किसकी? विंध्य प्रदेश की ये राजधानी रहा। ये स्टेट सी की, स्टेट सी की भी राजधानी रहा। इस जगह को जो है सफेद शेर की भूमि, सफेद शेर की भूमि किसे कहते हैं? तो अपन रीवा जिले को कहते हैं। किसे कहते हैं? रीवा जिले। इसका प्राचीन नाम भत्ता था, इसे हम रेवा के नाम से जानते हैं। क्या रहोगे? भत्ता और रेवा। ये जो जिला है रेवा नदी के नाम पर, अर्थात रेवा किस नदी का नाम था? नर्मदा का। नर्मदा के नाम पर जो है इसे रेवा जिला कहते हैं। क्या बोलोगे? नर्मदा के नाम से क्या बोलते हैं? रेवा जिले के नाम से जानते हैं। तो भैया जो भी रीवा का है, क्लास को दस बार शेयर करना ना भूलें। ओ पीयूष और ज्योति, रीवा जिले को दस बार शेयर करना, वरना रीवा से जो है गुम हो जाओगे आप। जो है पहले ही बोल रहा हूं, रीवा से जो है मैं गुम करा दूंगा आप सभी को। अब आ जाओ बालकों, स्टेट सी, ये कौन सा क्षेत्र था? विंध्य प्रदेश का क्षेत्र। बारह मार्च 1948 को जो है 38 रियासत के साथ जो है ये जोड़ा गया। 1948 में जो है 12 मार्च 1948 को 38 रियासतों को मिलाकर जो है हमने रीवा जिला बनाया था। कामता प्रसाद सक्सेना जो है इस जगह, सॉरी, कामता प्रसाद सक्सेना बुंदेलखंड के राज प्रमुख, जबकि अवधेश प्रताप सिंह जो है बघेलखंड के राज प्रमुख रहे। साथ ही 1948 में ये प्रधानमंत्री बने। 1 जनवरी 1950 के दिन जो है रीवा को हमने जो है विंध्य प्रदेश के अंतर्गत पार्ट सी में जो है रीवा शामिल किया। रीवा बुंदेलखंड के जो है राज प्रमुख मातंड सिंह, मातंड सिंह जो है उस समय जो है रीवा के प्रमुख बनाए गए, जबकि पन्ना रियासत के अंतिम राजा यादवेंद्र सिंह को जो है उप प्रमुख बनाया गया। 2 अप्रैल 1952 को शंभुनाथ शुक्ला को रीवा क्षेत्र यानी विंध्य प्रदेश या पार्ट सी का जो है मुख्यमंत्री बनाया गया, जबकि शिवानंद तिवारी जो कि सतना के थे और रामकिशोर शुक्ला जो कि शहडोल के थे, ये मध्य प्रदेश में विंध्य प्रदेश के विपक्ष का पद जो है इन्हें दिया गया। किसका रहोगे? विपक्ष का पद। अगेन रिपीट कर रहा हूं, 12 मार्च 1948 को स्टेट विंध्य प्रदेश राज्य का गठन हुआ। 1 जनवरी 1950 को स्टेट सी में से शामिल किया गया, जबकि 2 अप्रैल 1952 को विंध्य प्रदेश जो है इसे स्टेट सी को जो है स्टेट सी का फिर से पुनर्गठन किया और यहाँ पर विधानसभा की स्थापना की गई। तो उस समय शंभुनाथ शुक्ला जो थे विंध्य प्रदेश के सीएम बने, शिवानंद तिवारी जो है स्पीकर बने और विपक्ष पार्टी के नेता रामकिशोर शुक्ला थे। कौन हो गए? रामकिशोर शुक्ला थे। अब आ जाओ next, Rewa ultra mega solar power plant 10 जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन और इसका शिलान्यास शिवराज सिंह चौहान ने किया था। इससे जो इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी 750 मेगावाट मिलेगी, जो वर्तमान में जो है अपन को कितनी मिल रही है? 1000 मेगावाट मिल रही है। ये कहाँ लगा है? रीवा के गुड़ तहसील में हम लगाए हैं। इसके अलावा 24% जो है बिजली दिल्ली मेट्रो को मिलेगी, 76% में बिजली जो है एमपी को। इस 76 में से मध्य प्रदेश ने जो है लखनऊ मेट्रो को भी बिजली बेचेगा। अब आ जाओ next point, Awadhesh Pratap university कहां बनी है? 1968 में रीवा के में इस यूनिवर्सिटी को बनाया। श्याम शाह मेडिकल कॉलेज 1963 में रीवा में। कृषि कॉलेज एक रीवा में बना हुआ है। कौन से खनिज के लिए रीवा जाना जाता है? तो जब हम रीवा में खनिज की बात करते हैं बालकों, तो खनिज में हम देखें तो चीनी मिट्टी, चीनी मिट्टी जिसे हम किले कहते हैं, चीनी मिट्टी में फर्स्ट है। जिप्सम क्वार्ट्स में जबलपुर के बाद इसका दूसरा पोजीशन आती है। चूना पत्थर में रीवा जो है जबलपुर, कटनी के बाद तीसरा पोजीशन है। अब रीवा जिले में बरदहा घाटी कहाँ पे पड़ती है? रीवा में। चाक घाट कहाँ पड़ता है? रीवा में। चुहिया घाटी कहाँ पड़ती है? रीवा में। प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल कहाँ खोला गया? तो रीवा में 1962 में खोला गया, जबकि दूसरा सैनिक स्कूल मालनपुर के भिंड में खोला जाना प्रस्तावित है। कहां पे खुलेगा दूसरा सैनिक स्कूल? रीवा के भिंड में। कहां खोलेंगे? रीवा में पहला, दूसरा कहां? भिंड में खोला जाना है। चलिए, यहां तक कोई डाउट्स है तो पूछ लो बालकों, जल्दी से कोई डाउट्स हो तो पूछो। क्लियर भाई साहब? मेरे बालक को यहां तक कोई डाउट है जल्दी से लाइक कर लो क्लास को। बरदहा घाटी में लूटपाट होती है तो या तो बेटा ये लूटपाट जो है पीयूष करता होगा, या ये मेरी क्लास में एक यादवेंद्र नाम का है, यादवेंद्र पांडे एक गुंडा है, ठीक है, ये करता होगा, या ये ज्योति त्रिपाठी, ये रीवा की लेडी डॉन है, तो ये लोग जो है तीन अंजाम देते होंगे। क्यों? ये जो तीन हैं ये जो है अंजाम करते होंगे। तो बेटा लेडी डॉन तो तुम ही करती हो ना लूटपाट, बच्चे नाम ही तुम्हारा बता रहे हैं जो है, देखो पीयूष ने लिखा ही है तुम्हारा नाम। चलिए अब आ जाओ नेक्स्ट, महामृत्युंजय मंदिर। ये मंदिर जो है जगन्नाथ जी के जिला दर्शन के नाम से भी इसे जानते हैं। एकमात्र मंदिर है जहां बाबा भोलेनाथ जी का जो है रूप महामृत्युंजय के रूप में जानते हैं। इसे सहस्त्र नेत्रधारी शिवलिंग के नाम से भी जानते हैं।
शिवरात्रि में और बसंत पंचमी में यहाँ पे रीवा में महामृत्युंजय का बहुत बड़ा मेला लगता है। इसके अलावा चिरहुला के हनुमान जी का मंदिर बहुत फेमस मंदिर है। माँ कालिका टेम्पल यहाँ पे एक और मंदिर है। बसावन मामा मंदिर, बसामन मामा से आपको एक और पॉइंट याद रखोगे, बसामन मामा गौ अभ्यारण्य मध्य प्रदेश का दूसरा गाय अभ्यारण्य कहाँ बनेगा? तो ये रीवा में बनाया जा रहा है। इसके अलावा गाय अभ्यारण्य कहाँ पर है? पहला आगर मालवा में बनाए, एक टेपा नाम से जो है हरदा में बनाया जा रहा है और एक ग्वालियर में गाय अभ्यारण्य प्रस्तावित है। अब बात कर लेते हैं रीवा सुपारी। रीवा जो है सुपारी कला के लिए प्रसिद्ध है। इसे इसका जो है एक कला एक उत्पाद में भी हम सुपारी को शामिल की है। क्या रहोगे? एक कला एक जिला एक उत्पाद, इस योजना में जो है रीवा की सुपारी को शामिल किए हैं। साथ ही यहाँ सुंदरजा आम को भी शामिल किया गया है। इसके अलावा रीवा जिला जो है सबसे ज्यादा अलसी कौन सा जिला प्रोड्यूस करता है? तो अलसी रीवा। दूसरे नंबर पे तमाकू, तीसरे नंबर पे आम। आम में इसकी पोजीशन दूसरी है, जबकि जबलपुर जो है इसमें पहला आता है। अगर मैं खनिज देखूं रीवा किस खनिज में पहला है, तो रीवा जो है जिप्सम में पहला। इसके अलावा चीनी मिट्टी में पहला, क्वार्ट्ज में दूसरा है, क्वार्ट्ज में पहला जबलपुर है। अब बात कर लेते हैं ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम, ये रीवा में है। कहां पर होगे? रीवा में। टोंस परियोजना, टोंस परियोजना किस जिले में है? तो ये रीवा में है। इससे हमें जो है तीन सौ चार तीन सौ बीस मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, जो बढ़कर 435 आगे हो जाएगी। इसके अलावा बाण सागर परियोजना, बाण सागर परियोजना का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये रीवा जिले में बना हुआ है। कहाँ पर है विद्यार्थियों? रीवा में। चलें आगे, चलिए जल्दी से लाइक कर लो।
अब आ जाओ नेक्स्ट, सुपारी मैंने अभी आपको बताया ये नगर निगम बना 1989 में। रीवा नगर निगम कब बना? तो रीवा नगर निगम बना था 1981 में। अब आ जाओ तनय मिश्रा, जिन्हें हम तानसेन के नाम से जानते हैं, ये रीवा के राजा रामचंद्र के दरबार में रहे। तब अकबर और रामचंद्र के रामचंद्र के बीच लड़ाई हुई, तो इसमें रामचंद्र की सेना जीत गई थी। तो फिर अकबर ने रीवा पे अटैक किया है, तो उस समय तानसेन ने एक पत्र लिखते हैं, अगर आप रीवा के राजा से विनती करो तो मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार हूं। तो तब जो है तानसेन यहीं से अकबर के दरबार में गए थे। भारतेंद्र सिंह ये रीवा के रा, राजा रहे अंतिम, इन्हें जो है कई बार सांसद चुने गए हैं। मैंने अभी बताया अलसी तंबाकू में कौन पहला? रीवा। आम का रिसर्च सेंटर कहाँ है? गोविंदगढ़ में। रीवा जिले में वाटरफॉल, अब क्या पढ़ेंगे अपन? रीवा जिले में बनने वाले जलप्रपात बताइए। तो सबसे पहले चचाई, चचाई किस नदी पे है? बीहड़ नदी पे, 130 मीटर ऊंचा है। फिर है हमारा केवटी वाटरफॉल, रीवा का तीसरा बड़ा वाटरफॉल जो है कौन सा है? केवटी वाटरफॉल है। फिर बाहुटी, बाहुटी वाटरफॉल कहाँ बनता है? तो बाहुटी वाटरफॉल इस समय एमपी का सबसे बड़ा वाटरफॉल कौन सा है? बाहुटी। बाहुटी जो है सेलर और अंडा नदी बनाती हैं। ये जो दोनों नदियां हैं ये बीहड़ की सहायक है। ये एक मीटर बनता है। वर्तमान में एमपी का सबसे बड़ा वाटरफॉल, सबसे बड़ा वाटरफॉल कौन सा है? तो बाहुटी वाटरफॉल है। कौन सा रहोगे? बाहुटी। और ये जो है तीसरा सबसे ऊंचा है, 98 मीटर जो है केवटी वाटरफॉल। केवटी वाटर को कितना है? 98 मीटर जो है केवटी वाटरफॉल है। अब आ जाओ बिलोही। बिलोही वाटरफॉल कहाँ बनता है? तो बिलोही वाटरफॉल जो है जलप्रपात किस नदी पे बनता है? तो टॉन्स की सहायक नदी है अपनी गोरमा नदी। गोरमा नदी पर जो है ये हमारा बनता है।
पूर्वा वाटरफॉल, पूर्वा वाटरफॉल जो है सिरमौर में बनता है और ये कौन बनाती है? टोंस नदी। फिर महाना नदी, महाना नदी पे कौन सा बनता है? आपका कायोटी वाटरफॉल। कायोटी जलप्रपात जो है किस नदी पे बनता है? तो कायोटी वाटरफॉल जो है अपनी महाना नदी जो कि टोंस की सहायक है। नहीं बेटा, अंडा नदी कहते हैं, सेलर और अंडा नदी। क्या रखोगे बालक? सेलर या अंडा नदी जो है पे बनता है। क्या रखोगे? सेलर या अंडा नदी। क्लियर? अब आ जाओ, यहीं पे एक वाटरफॉल और बनेगा, पियावन। ये जो झरना है ये प्राकृतिक झरना है, इसका पानी जो है बीहड़ नदी में मिलता है। किस नदी में? बीहड़। बीहड़ किसकी सहायक नदी है? टोंस की। किसकी सहायक नदी है? टोंस की। देउर कोटार का स्तूप, देउर कोटार का स्तूप जो है किसने बनवाया था? ये जो स्तूप है अशोक के द्वारा बनवाया गया। किसने बनाया इस स्तूप को? अशोक ने। किसने बनाया इस स्तूप को? अशोक ने जो है इस स्तूप को बनाया था। अब आ जाओ गोविंदगढ़। गोविंदगढ़ क्यों प्रसिद्ध है रीवा का? ऐसा कहते हैं एशिया का सबसे बड़ा तालाब, एशिया का सबसे बड़ा तालाब कहाँ है? तो वो गोविंदगढ़ में है। कहाँ रखोगे? एशिया का बड़ा तालाब बताइए। तो एशिया का बड़ा तालाब कहाँ पर है? गोविंदगढ़। चलिए, इतना क्लियर हुआ बालक तो जल्दी से क्लास को लाइक कर लो। सभी विद्यार्थी मेरे जल्दी से क्लास को लाइक कर लीजिए जिससे अपन आगे बढ़ सकें। चलिए लाइक कर लो। सबसे बड़ा तालाब गोविंदगढ़ में, और मैंने आपको क्या पढ़ाया? सबसे बड़ा यहीं पे गोविंदगढ़ में ही आम का रिसर्च सेंटर, आम का रिसर्च सेंटर कहाँ पे है? गोविंदगढ़ में। गोविंदगढ़ संग्रहालय कहाँ बनता है? तो रीवा के जो राजा थे उनने यहाँ पे एक महल बनाया, उसी में वर्तमान में गोविंदगढ़ संग्रहालय स्थित है। चलिए बढ़े आगे, अब चलते हैं अपन नेक्स्ट पॉइंट्स की ओर।
चलिए अब आ जाओ नेक्स्ट। सफेद शेर मोहन को कहां पकड़ा था? तो रीवा के जंगल जो पड़ते, रीवा और सिंगरौली के बीच जंगलों में जो है पकड़ा गया था। गाय अभ्यारण्य कहां बनेगा? मामा बसावन में। देवरकोटा स्तूप अशोक द्वारा निर्मित बौद्ध स्तूप है, कहां बना हुआ है? तो ये रीवा में। ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम कहां पर है? रीवा में। खनिज मैंने आपको बताया जिप्सम में पहला कौन? रीवा। इसके अलावा जो है आपकी चीनी मिट्टी में पहला कौन? चीनी मिट्टी में फर्स्ट रीवा। क्वार्ट्स में दूसरा कौन है? रीवा। इसके अलावा चूना पत्थर और बॉक्साइट भी रीवा से मिलते हैं। सोलर पावर प्लांट सबसे बड़ा किस तहसील में बड़ा बताया था? गुड़ तहसील में। उद्घाटन कब हुआ? जुलाई 2020 में नरेंद्र मोदी ने। शिलान्यास किसने किया था? शिवराज सिंह चौहान ने इसका शिलान्यास किया था। इसके अलावा एरिया के आधार पर बड़ा सोलर प्लांट है भारत का और एमपी का सबसे बड़ा है वर्तमान समय में। इस समय कितनी इलेक्ट्रिसिटी मिलती है अपन को? हजार मेगावाट। कहां बिजली देंगे? दिल्ली मेट्रो को। किसे बिजली दोगे आप? दिल्ली मेट्रो। दूसरे नंबर पे लखनऊ मेट्रो। सेकंड नंबर पे किससे दोगे आप? लखनऊ मेट्रो को दी जाएगी। चलिए अब आ जाओ टोंस जल विद्युत परियोजना कहां पे है? तो रीवा जिले में बनती है टोंस जल विद्युत परियोजना, 320 मेगावाट की है। ये प्रोजेक्ट जो है सिरमौर में टोंस नदी पर बना हुआ है। कहां पर? टोंस नदी पर। सैनिक स्कूल कब बनाया था अपन ने? उन्नीस सौ बासठ। दूसरा कहां बनेगा? भिंड के मालनपुर में जो है दूसरा। अवधेश प्रताप यूनिवर्सिटी कब बनी थी? उन्नीस सौ अड़सठ। पुलिस का वाहन का प्रशिक्षण केंद्र या पुलिस मोटर वर्कशॉप कहाँ है? रीवा में। पतंजलि की औषधि वाटिका कहाँ पर है? रीवा में। जैव ऊर्जा, जैव ऊर्जा पार्क रीवा में। जैव विविधता पार्क ये नागौद में। नागौद कहां पड़ता है? सतना में। फिर कोल जनजाति, कोल जनजाति जो है कहां पर सबसे ज्यादा पाई जाती है? तो कोल जनजाति सबसे ज्यादा रीवा में। चलिए अब आ जाओ रीवा में व्हाइट टाइगर ब्रीडिंग सेंटर यानी सफेद शेर का प्रजनन केंद्र कहां बनाया जाएगा? तो रीवा में। भारत छोड़ो आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका रीवा से किसने निभाई थी? तो शंभुनाथ शुक्ला ने। ये रीवा के पहले सीएम कौन थे? शंभुनाथ शुक्ला। एमपी का सबसे छोटा नेशनल हाईवे 135 डबल बी साढ़े सात किलोमीटर का है जो कि रीवा में है। ये बरगृह, जमरिया, गहूर, डूबी, बगदौर और डहोरा क्षेत्र को जो है जोड़ता है। भारत भ्राता समाचार पत्र कहां से निकलता है? रीवा से। पद्मधर सिंह ये क्रांतिकारी थे, ये रीवा का शेर जो है इन्हें कहते हैं। क्या बोलोगे? रीवा का शेर किसे कहा जाता है? पद्मधर। इन्हें फांसी की सजा कहाँ हुई थी? प्रयागराज में। कहाँ पे हुई थी फांसी की सजा? प्रयागराज में जो है इन्हें फांसी की सजा हुई थी। रीवा का चावल आंदोलन कब हुआ था? 28 फरवरी 1947 को। कब हुआ था? 28 फरवरी 1947। किस लिए? जबरिया लेवी नीति के कारण। जूट की जो बोरी होती है, बोरी, उसमें हम चावल भरने से संबंधित था, तो इसका जो विरोध किया था, तो जो रीवा राज्य के सैनिक थे उनने जो है क्रांतिकारियों पर गोली चला दी, जिसमें इसको लीड करने वाले त्रिभुवन तिवारी, इनकी मृत्यु हो गई थी। तो त्रिभुवन तिवारी जो है रीवा के एक महत्वपूर्ण क्रांतिकारी रहे। श्रीनिवास तिवारी, इन्हें क्या कहा जाता है? रीवा का सफेद शेर के नाम से जानते हैं। इनका रिसेंटली अभी निधन हुआ था 2020 में। ठाकुर राम सिंह स्वतंत्रता संग्राम में देश प्रदेश को आजाद कराने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। किस जिले से आते हैं? तो ये रीवा जिले से आते हैं। मेरे बालकों, सबसे ज्यादा एग्जाम ओरिएंटेड स्लाइड कौन सी है मेरी? ये वाली। तो अगर आपको कोई चीज नहीं आई हो तो पूछ लीजिए, मैं आपको दोबारा बता दूंगा। अगर कोई चीज आपको नहीं आई हो तो आप मुझसे पूछ लीजिए, मैं आपको दोबारा समझा दूंगा।
अगर आपको चीज नहीं आई हो समझ में तो आप मुझसे पूछ लीजिए। चले विद्यार्थियों, सब आता रीवा में? अच्छा ऐसा क्या, हमें तो पता ही नहीं था, हम तो सोचते रीवा एक गांव है। क्यों रीवा एक गांव है? कहां पड़ता है एक गांव? विंध्य प्रदेश में। क्यों पीयूष, रीवा गांव कहां पड़ता है? रीवा गांव जो है विंध्य प्रदेश में पड़ता है। कहां पड़ता है बालकों? विंध्य प्रदेश में जो है रीवा गांव आता है। अच्छा, हम क्या जाने, अरे हम गली मोहल्ले को जाने रीवा में, कौन सा गली कहाँ पे जाती है, कौन सा मोहल्ला है, सब जानता हूं मैं रीवा में। कौन सा ताल है, कहाँ पर कहाँ लोग जो है लूटते हैं वो तक जानता हूं मैं, कौन लूटता है। MPPSC का अगला नोटिफिकेशन कब आएगा? क्या है, बमीठा टू खजुराहो है बेटा, बमीठा टू खजुराहो जो है निर्मल एक सौ उनतालीस बी, ये बेटा 9 किलोमीटर का है। ये जो है आपका 9 किलोमीटर का है बमीठा टू खजुराहो, ठीक है। ये बेटा पहले हुआ करता था, अब एक सौ उनतालीस डबल बी ये जो है साढ़े सात किलोमीटर का है और रीवा के जो है जमरिया बरगृह क्षेत्र को जोड़ता है। तो प्रेजेंट टाइम में जो है बालक एक सौ उनतालीस डबल बी जो है अब सबसे छोटा हो गया है, ठीक है बालकों। चलिए अब आ जाओ गोविंदगढ़। गोविंदगढ़ जो है अपने सफेद शेरों के लिए, तालाब के लिए ये प्रसिद्ध है। यहाँ गोविंदगढ़ में जो है बघेला राजाओं ने गोविंदगढ़ किले को जो है बनाए थे। पहला सफेद बाघ मोहन कहाँ मिला? पहला सफेद बाघ मोहन जो है गोविंदगढ़ में मिला। रीवा जो है विंध्य प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी के नाम से भी गोविंदगढ़ को जानते थे। ये जो संग्रहालय है, एक शाहरुख खान की अशोका मूवी इसी गोविंदगढ़ महल में बनी थी और जो उस गोविंदगढ़ महल में जो हथियार थे वो हम इसी मूवी में यूज करते। गोविंदगढ़ में जो है आम का रिसर्च सेंटर, आम का रिसर्च सेंटर कहां पर है? गोविंदगढ़ में। एशिया का सबसे बड़ा तालाब, एशिया का सबसे बड़ा तालाब कहाँ है? एशिया का सबसे बड़ा तालाब गोविंदगढ़ में।
कहां रखोगे? गोविंदगढ़ में एशिया का सबसे बड़ा तालाब है। कहां पर है? गोविंदगढ़ में। चलिए बालकों, जल्दी से बेटा स्क्रीनशॉट ले लो इसका और लाइक कर लो जल्दी से, फिर बढ़ते हैं अपन आगे की ओर। अब आ जाओ बिंद महोत्सव। बिंद महोत्सव जो है कहाँ होता है? रीवा में। कौन से महीने में होता है ये? अप्रैल महीने में आयोजित होता है। महामृत्युंजय मेला, महामृत्युंजय कहाँ बताया था? महामृत्युंजय मेला भी रीवा में लगता है। इसके अलावा मलमास मेला, ये भी रीवा में मई के महीने में आयोजित होता है। क्या है? मई के महीने। यहाँ पर जो है एक विशाल मंदिर बना हुआ है, ऐसा कहते हैं इसका निर्माण जो है स्वयं विश्वकर्मा ने एक ही रात में करवाया था। ये देव तालाब के पास में बना हुआ है। रीवा का चावल आंदोलन मैंने अभी समझाया था, 28 फरवरी 1947 में जबरिया लेवी की वसूली के कारण हुआ था। इसमें त्रिभुवन तिवारी जो थे वो शहीद हो जाते हैं। रीवा के जो सैनिक थे उनने गोली चला दी थी, तो गोली चलने से रीवा में त्रिभुवन तिवारी जो है इसमें शहीद हो जाते हैं। इनमें भैरव प्रसाद एक और इनके सहायक थे, वो वो भी इसमें शहीद हुए। तो ये जो हत्याकांड हुआ इसे रीवा का चावल हत्याकांड कहते हैं। क्या बोलोगे? रीवा का चावल हत्याकांड कब हुआ? 28 फरवरी 1947 को यह हत्याकांड हुआ। अब बात करते हैं बालकों नेक्स्ट में महामृत्युंजय मेला, ये कहाँ लगता है? फरवरी में देव तालाब पर ही जो है शिव जी का प्रसिद्ध मंदिर है, वहां पे आयोजित होता है। इंद्रहर, ये राजा इंद्र को पसंद होने के कारण इंद्रगढ़ जो है एक पकवान है जो कि रीवा बनता है। रसाज की कढ़ी, तो कढ़ी जो है चने की दाल से ये कढ़ी बनाई जाती है और रीवा के जो छोरे और छोरियां हैं उन्हें ये दोनों चीजें जो है बहुत पसंद है। क्यों खाई है कढ़ी कि नहीं खाई? रसाज की कढ़ी खाए हो? क्यों? रसाज की कढ़ी और इंद्रहर खाया कि नहीं खाया? अच्छा, बहुत मस्त बनती है, तो चलो फिर ठीक है।
अब आ जाओ नेक्स्ट, यहाँ के धार्मिक स्थल बताइए। तालाब, एशिया का सबसे बड़ा तालाब कहाँ है? गोविंदगढ़ में। रामसागर मंदिर, महिषासुर मर्दिनी मंदिर रीवा में, महामृत्युंजय शिव मंदिर, फूलमती देवी का मंदिर, जलपा देवी का मंदिर, चिरहुला के हनुमान मंदिर सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है, ये सबसे ज्यादा पूछा जाता है। इसके अलावा तो कोई और पंचपटा मंदिर, पंचपटा मंदिर जो है पांच मठों का समूह है। ये पंचपटा मंदिर आपको शहडोल में भी मिलेगा। कहां पर? शहडोल में। फिर लक्ष्मण बाग, ये रीवा में चारों धाम की यात्रा का एक मंदिर इसे कहा जाता है। क्या बोलोगे? चारों धाम की यात्रा का एक मंदिर। फिर लक्ष्मण बाग जो है यहाँ ऐसे कहते हैं देवताओं के प्राण यहाँ बसते हैं। तो ये जगह कहाँ बनती है? रीवा में। एग्जाम ओरिएंटेड लक्ष्मण बाग, पचपटा मंदिर, चिरहुला के हनुमान जी का मंदिर, महिषासुर मर्दानी मंदिर, तालाब मंदिर और महामृत्युंजय मंदिर, ये रीवा जिले के सबसे प्रमुख मंदिरों में काउंट किए जाते हैं। चलिए अब आ जाओ 2021 में आज के ही दिन 30 अक्टूबर 2021 को रीवा जिला जो है फिंगरप्रिंट के माध्यम से फिंगरप्रिंट डीएनए फिंगरप्रिंट के माध्यम से सबसे ज्यादा अपराधी को पकड़ने में पहला बना। ये जो है विद्यार्थियों देश में सबसे ज्यादा डीएनए फिंगरप्रिंट्स, साइबर सेल, ये जो अपराध होते हैं डीएनए फिंगरप्रिंट्स हो गया और जो अपना साइबर सेल हो गया, उनके माध्यम से अपराधियों को पकड़ने में रीवा जिला जो है पहली पोजीशन पे आता है। चलिए तो क्लियर, कैसा लगा मेरा बहुत प्यारा सा जिला रीवा। कल हम रीवा के दूसरे जिले सिंगरौली में चलेंगे, शाम के टाइम में आपको सिंगरौली ले चलूंगा। तो ये जो क्लास है आप सभी सभी विद्यार्थी इसको लाइक शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं।